शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि कपाड़िया हाउस में माया, छोटी अनु और अनुज कपाड़िया मिलकर केक कट कर रहे होंगे। जब अचानक लाइट चली जाएगी तभी अनुपमा की एंट्री होगी। अनुपमा की मुश्किलें अभी कम होने वाली नहीं है। रूपाली गांगुली और Gaurav Khanna starter TV show Anupamaa में अभी बहुत से शॉकिंग ट्विस्ट आने बाकी है। शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुपमा शाहनिवास छोड़कर जब कपाड़िया हाउस आएगी तो उसे जोर का झटका लगेगा। वह समझ जाएगी कि बड़का झूठ नहीं बोल रही थी, उसे पता चल गया कि माया के इरादे नेक नहीं है। इतना ही नहीं, उसका पति अनुज कपाड़िया भी माया की तरफ झुकाव महसूस करने लगा है। अनुज के माया के प्रति आकर्षित होने की वजह उसका अनुपमा के प्रति बेवफा होना नहीं, बल्कि अपनी बेटी के प्रति प्यार है। अनुज कपाड़िया इस बात को अच्छी तरह जानता है कि अनुपमा उसकी बेटी का ख्याल ना पहले रख पाई है और ना ही अब रख पा रही है, जबकि माया पूरी शिद्दत से ना सिर्फ छोटी अनु का ख्याल रख रही है बल्कि उसे पूरा वक्त भी दे रही है। शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि कपाड़िया हाउस में माया, छोटी अनु और अनुज कपाड़िया मिलकर केक कट कर रहे होंगे। जब भी अचानक लाइट चली जाएगी, लाइट आने पर पता चलेगा कि अनुज के हाथ माया ने नहीं बल्कि अनुपमा ने पकड़ा हुआ है। ये देखकर माया निराश हो जाएगी, लेकिन फिर अचानक उसे एक ऐसा मौका मिलेगा जो उसे उत्साह से भर देगा। छोटी अनु को स्कूल की पिकनिक में जाना होगा और अनुपमा हमेशा की तरह छोटी अनु से बड़े-बड़े वादे कर देगी। ये देखकर अनुज कपाड़िया उससे कहेगा कि प्लीज़ उसे सपने मत दिखाओ, इस बार अगर उसका सपना टूटा तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। अनुपमा अपने पति से कहेगी कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तभी शाहनिवास से बा का फोन आ जाएगा और वह आदेशात्मक अंदाज में उससे कहेगी कि कल तोशु को अस्पताल लेकर जाना है। अनुपमा तुरंत बा से आने के लिए मना कर देगी, लेकिन फिर अनुज उससे कहेगा कि वह जाकर तोशु को संभाले, यहाँ पर संभालने के लिए माया है। अनुपमा समझ जाएगी कि माया उससे उसकी बेटी ही नहीं बल्कि उसका पति और उसका परिवार सब कुछ छीनने वाली है। अनुज कहेगा कि छोटी अनु के साथ पिकनिक पर माया को जाना चाहिए। ये सुनकर अनुपमा को जोर का झटका लगेगा। अब देखना होगा कि अनुपमा कैसे अकेले इन दोनों कश्तियों को डूबने से बचा पाएगी।